बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं tasty वन और आज हम किचन में बना रहे हैं चिली पकौड़े। आलू लिए हमने दो मीडियम साइज़ के, उन्हें मैंने बॉईल करके अच्छी तरह से मैश कर लिए। बेसन लिया हमने एक कप, लाल मिर्च का पाउडर चाहिए हाफ़ टी स्पून, कुटी हुई दड़ा मिर्च चाहिए हमें हाफ़ टी स्पून और चाट मसाला हमने लिए है वन टेबल स्पून, नमक चाहिए हाफ़ टी स्पून और गरम मसाले का पाउडर लिया है हाफ़ टी स्पून और बड़ी वाली हरी मिर्च ली है हमने छः से सात अदद। याद रखिए इसमें हम तीखी हरी मिर्च बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। तो सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसमें डाल देंगे मैश किए हुए आलू, साथ ही इसमें जाएगी दड़ा मिर्च और इसमें हम हाफ़ टी स्पून डालेंगे चाट मसाला। हाफ़ हम बचा लेंगे, वो हम बेसन में यूज़ करेंगे। नमक, गरम मसाला पाउडर, गरम मसाला पाउडर और नमक भी हमने इसमें हाफ़ यूज़ किया है, हाफ़ हम बेसन में यूज़ करेंगे। और इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करके इसे साइड पे कर देंगे और अब हम तैयार करेंगे मिर्चें। मिर्चों को हम लगाएंगे कट्स और उनके सारे बीज निकाल देंगे। तो ये बीज इसमें से अच्छी तरह से निकल चुके हैं। इसी तरह से हम सारी मिर्चों को कट लगाएंगे और सारे बीज निकाल देंगे। तो ये सारे बीज हमने मिर्चों में से निकाल लिए हैं। अब हम मिर्चों को फिल करेंगे। जो फिलिंग हमने तैयार की है आलूओं की, उससे हम मिर्चों को अच्छी तरह से फिल करेंगे। तो मिर्चें हमने सारी फिल कर ली हैं। अब हम तैयार करेंगे बेसन का बैटर। इन्हें हम साइड पे कर देंगे और यहाँ हमने डाला है एक बाउल में बेसन, चाट मसाला जो हमने बचाया था, गरम मसाला पाउडर और नमक। इसे हम मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। पानी एकदम हमने सारा नहीं डालना।
तो ये देखें, एक बहुत ही अच्छा सा बैटर हमने रेडी कर लिया है। इसे हम किसी भी ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ मैंने पैन में ऑयल डालकर इसको गर्म होने के लिए रख दिया मीडियम फ्लेम पे। एक मिर्च हम उठाएँगे और इस तरह से बेसन में डिप करेंगे और ऑयल में फ्राई कर लेंगे। इसी तरह से हम सारी मिर्चें डिप करके ऑयल में फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो तीन से चार मिनट हम इन्हें फ्राई करेंगे, उसके बाद हम इनकी साइड चेंज कर देंगे। तकरीबन दस मिनट लगेंगे इसको फ्राई होने में। तो ये दस मिनट में बहुत ही अच्छी तरह से हमारी मिर्चें फ्राई हो गई हैं, बहुत ही ज़बरदस्त कलर आया है इसमें। ऑयल इसका अच्छे से निकाल कर हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो तैयार है बहुत ही ज़बरदस्त चिली पकौड़ा। रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और tasty one को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।